दोस्तों नमस्कार TV on India के इस खास बिलेटिन में आपका बहुत-बहुत स्वागत है असम में जारी विधान सबा चुनाओं के बीच कांग्रेस नेता राहूल गांधी ने पांच गारंटी दे कर बीजेपी और पीम मोदी के लिए बड़ी चुनाओती खड़ी कर दी है दोहपुर रैली में उम्रे जनसलाब के बीच राहूल ने 200 यूनिट तक फ्री बिजली चायबागान के कामगारों के लिए 365 रुपए डेली वेजेज, फ्री एजुकेशन और महिलाओं के लिए प्रतीमा 2,000 रुपए का आर्थिक मदद का वादा किया है चौकाने वाली बात ये है कि बीजेपी के तमाम दाओं के बीच महांगाई से तरस्त जनता का रुझान कांग्रेस की ओर तेजी से बढ़ रहा है जो बीजेपी के लिए टिंसन है अगर यहां पे कॉंग्रेस पार्टी का चीफ मिनिस्टर बना मेरा वाइदा है उसका नहीं मेरा वाइदा है कि 365 रुपए आपको मिलेंगे जाए कुछ भी हो जाए कोई कुछ भी कह ले मुंबई के पुलिस आयुकतर है परमवेर सिंग की एक चिठी से महराष्ट की राजनीती में भूचाल मच गया है परमवेर सिंग ने सियम उद्धो ठाकरे को चिठी लिख कर बताया है कि किस तरह ग्रिह मंतरी अनिल देश्मुक पुलिस विभाग से हर महीने 100 करोड कमाई की मान कर रहे थे सचिनवाजे प्रकरण में परमवेर सिंग के तबादले के बाद यहां खुलासा हुआ है जिसने महराष्ट की महाविकासा घड़ी सरकार और पुलिस महकमे की कलई खोल कर रख दिये इस मामले को लेकर विरोधी दल बीजेपी हमलावर हो गई है पुर्व मुख्यमंत्री और नेता प्रतिपक्ष देविंद्र फड़नवीस ने इस मामले की निस्पक्ष जाज के साथ ही स्रिया मुद्धव ठाकरे और ग्रियमंत्री को ततकाल हटाने की मान की है मुंबई के पूर्व पुलिस कमिशनर और सरविंग डीजी श्री परमवीर सिंग इन्होंने पत्र के माध्यम से जो आरोप लगाए है वो अत्यनत गंभीर है मैं तो ऐसा मानता हूँ कि जो जिलेटिन की स्टिक्स मिली है उससे भी ज्यादा विस्फोटर इस प्रकार के ये सारे के सारे आरोप दिखाई पड़ते है बिरह मंतरी जी ने तुरंद इस्तिफा देना चाहिए वो नहीं देते है तो उनको मुख्य मंतरी जी ने हटाना चाहिए और इसके निश्पक्ष जाच होनी चाहिए या तो केंडरी आइजनसीज इसकी जाच करे और अगर इसमें राज्यसरकार को ये लगता है कि हमको इंक्वाइरी इसकी होने चाहिए और ऐसी सरकार को ततकाल बर्खास कर देना चाहिए मुंबई के पुलिश कमिस्नर परमबीर सिंग द्वारा सीयम को लिखी चिठी पर मन से अध्यक्स राज ठाकरे ने भी टीपणी की है राज ठाकरे ने मुंबई में आज एक प्रेस कॉंफरेंस में कहा कि ग्रियमंत्रिया निल देश्मुक पर परंबीर सिंग का आरोब बेहत गंभीर और महाराष्ट की छबी को कलंकित करने वाला है इसलिए ग्रियमंत्री को ततकाल सीपा देना चाहिए और उनकी उच्च सरीय जाच करवाई जानी चाहिए फिलाल मुंबई में मचे घमासान के बीच अबाम आदमी पार्टी भी कूद गई है महाराष्ट की आप नेता पृती शर्मा मेनन ने सवाल उठाया कि आखिर मुंबई में असली अपराधी कौन है पुलिस या सरकार में बैठे नेता या क्रिमिनल उन्होंने सक्त कारवाई की भी मांग की है परंबीर सिंग जब उन्हीं एक ख़बर मिली तब क्या कर रहे थे उनको क्या ये बात अभी याद आई जब उनका ट्रांसफर हो गया उससे पहले क्या वो उस एक्स्टॉर्शन में मदद कर रहे थे और जिस तरीके से रिपोर्ट किया गया है उनके लेटर में क्या ये रूटीन बात है कि पुलिस ऐसे एक्स्टॉर्शन करती है और पॉलिटीशन की जेब भरती है हमें एक बहुत बड़ा सवाल करना है इस सरकार से पिछली सरकार से और पुलिस एस्टैबलिश्मेंट से कि मुंबई में क्राइम क्रिमिनल्स कर रहे है या मुंबई पुलिस और मुंबई पॉलिटीशन कर रहे है अब तो ये हल हो गई है और हमें इसकी एक निश्पक्ष इंक्वाइरी की जरूरत है महराष्ट में कोरोना के आकड़े जोर पकड़ने लगे हैं कोरोना नियंतरन को लेकर मुख्यमंत्री उद्धा ठाकरे ने हापकेन इंसिटूट लेवेर्टरी में भेट दी और कोरोना उपचार के लिए जरूरी समसाधन और इंतजामों का जाजा लिया सिया मुद्धों ने यहां के डाक्टरों और प्रवंधन अधिकारियों से कई अहम मुद्धों पर बातचीत भी की उन्होंने कहा कि महराष्ट में कोरोना पर नियंतरन जरूरी है और इसके लिए सरकार हर जरूरी इंतजाम करने में जुटी हुई है राज के परिवटन मंतरी आधित ठाकरे कोरोना पॉजिटिव पाए गए हैं अपने कोविड रिपोर्ट की जानकारी देते हुए आधित ठाकरे ने ट्वीटर पोस्ट में लिखा है कि जो भी लोग उनके संपर्क में आये हैं वे अपनी जाँ जरूर करा लें और कोरोना से सुरक्षा के लिए जरूरी साओधानियों का पालन करें। वसूली वाले खुलासे पर खामोस क्यों हैं इस मामले को लेकर संजेराउत और जहन पाटिल फिलहाल दिल्ली पहुंचे हैं जहां वे शरत पवार से मुलाकात करने वाले हैं। राजपाल से करने जा रहे थे लेकिन सरकार के इसारे पर पुलिस ने हमें रोक लिया और जवरन गाडियों में ठूस लिया। फिलाल बीजेपी सरकार के खिलाप आकरामक हो गई है। नौइमबई में 24 घंटे में कोरोना के 347 नए मामले सामने आये हैं। बीते दिन 294 संक्रमितों का पता चला था। दो दिनों के भीतर नौइमबई में कुल 5 लोग कोरोना से जान गवा चुके हैं। इसे लेकर नौइमबई के मनपायुकत अभिजीत बांगर ने नागरिकों को आगाह किया है कि कोरोना तेजी से बढ़ रहा है। इसलिए गाफिल नर है। यदि लोगडाउन नहीं चाहिए तो सुरक्षा नियमों का कडाई से पालन करें। रेस्ट्रिक्षन लावले जाता है शासना चावतीने त्या विचार पूर्वक लावले जाता। आपले सग्ड़ना कलपना है कि लोगडाउन लावने जनिर में अत्यमता अप्रिया आहे। आनि त्या मुला फार मुटया प्रमनावरती लोकानाहसु विदा होती। मात्र पेशन्ची वाड आपले ला कहीब करून या मदे नियंद्रान मिलवन गर्जेचा है अधर्वाइस कही आप्रिया गोष्टी आतिरिकत रेस्ट्रिक्षन आपले लावले लोगडाउन नको असेल तर फार मुटया प्रमनावर कालची घहबी लागे। परियावरन सुरक्षा के साथ खिलवाड करते हुए नईंबई में एक सर्विस रोड के निर्मार की यार में सैक्णों पेडों के काटने का मामला सामने आया है। सानिय परियावरन प्रेमियों ने इसके खिलाप आवाज उठाते हुए महानगर पाली का और M.I.D.C. अधिकारियों को जिम्मेदार ठराया है। आरोप है कि एक कार्पूरेट कंपनी को फायदा पहुचाने के लिए सर्विस रोड के किनारे दस साल से अधिक पुराने पेडों का कतलयाम करवा दिया गया। हलाकि इस बारे में शिकायत के बाद भी मनपा अधिकारी जवाब देने को तयार नहीं है। जिमेदार है। उनके लिए आप एक्शन कड़क लेजिए और ये जो भी पोधिये काटे हैं हमारे एक एक बच्चे है सर। हमारे खुले आँके सामने आप हमारे बच्चे को ठार मार रहे है। आज के बुलेटी में बस इतना ही अगर आप मुंबई महराष्ट और देश विदेश की ताजातरीन खबरां देखना चाहते हैं तो आप TV1 इंडिया लाइव को सब्सक्राइब करना मत भूलें। नवस्कार।